गूद बॉर्निंग एवरिवन और वेलकम तू माय चैनल शायद आप लोगों को ये देखके पता चली गया होगा कि इस वीडियो में मैं किसके बार में इंफोर्मेशन दूँगा जी हाँ दोस्तों, 5 of the best chameleons जिसे हम अपना pet रख सकते हैं Presenting you the best chameleons निचे जे शुरू करते हैं So starting with the fifth one, that is flat neck chameleons ये breed की chameleons बहुत ही छोटी होती है ज्यादा से ज्यादा बारा इंचेस तक लंबी होती है ये green और yellow color के form में ज्यादा मिलती है इसको ये नाम गले के पास की चंबडी के वज़े से मिला है जो शिकारियों को डराने के काम आती है इनको पेड़ पॉदर वाले tank setters बहुत अच्छे लगते है दुख की बाद ये है कि ये कार्बिलेंस बास दो से तीन साल इदिक जी सकती है बट वन अफ तो मैं फेवरेट कमेलियन इनको ये नाम इसके सर के उपर घुमावदा स्ट्रक्चर के वज़े से मिला है हां जंगली कमेलियन अपने इस सर का इस्तेमाल वारिश की बूंदे जमा करने के काम आता है ताकि डायक पानी इनके मूह में आ है वैसे तो ये ब्राउन, ग्रीन, येलो कलर्स की शेड में ज़्यादा दिखने मिलते है ये 6-8 साल तक जी सकती है और इनकी लंबाई 10-24 इंचिस तक होती है हां अगर फेमेल है तो हाइट चोटी होगी ये टाइप की कमेलियन थोड़ी एग्रेसी होती है बट इनका ध्यान अच्छे से रखा जाये तो इसको लगा हो जाता है अपने ओनर से और इनको रख पालने के लिए इनका जो टैंग होगा उसकी हाइट आपको बहुत रखने के लिए बिकास इनको पेड़ पे चड़ना बहुत पसंद है ये टाइप की कमेलियन सबसे बड़ी होती है ये थर्टी इंचिस तक होती है और जंगल में ये चोटी-चोटी चिडियां और दूसरी कमेलियन को खाती है हाँ इनकी साइज और मजबुत बॉटी की वाज़े से इनका केर इसली रखा जा सकता है ये बहुत ही इसली और लोगों को ये बहुत पसंद आते है बिकास इसके बॉटी का स्ट्रक्चर प्री हिस्टोरिक डाइनोस जैसा होता है हाँ इसके सर के उपर तीन सिंग होती है और जब ये चार महिनेगा हो जाता है तब इनकी सिंग उखती है हाँ डरना नहीं अगर आपके जैक्सन कमेलियन को सिंग नहीं है अगर उसको सिंग नहीं है तो इसकी वो फिमेल होगी तो कि अपन्थर चमेलियन की नहीं होगी है वोगी है ठावन्थर चमेलियन रिंब ये चमीलियन यह जादा से जादा पात साल तक जीते हैं और इनको 26 degree Celsius temperature लगता है डेट टाइम में और humidity something around 70% इसको यह नाम geographic locations के वज़े से मिलता है वैसे तो जंगली पैंथर चमेलिंस 21 इंचेस तक बढ़ते हैं बट बालतु पैंथर चोटे ही होते हैं साइजस में सिम पैल्ड कमेलिंस की तरफ यह भी aggressive होते हैं इनको भी अगर इनका ध्यान अच्छी सा रखा जाए तो यह भी अपने owners से बहुत घुल मिल जाते हैं और हाँ जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इस लाल बटन को दबाएं और इस बेल आइकन को भी ताकि मेरे सारे अप्डेट्स सबसे पहले आप लोगों को मिलें आप लोगों को तो प्लीज अब लाइक कमेंट और अपने बीएफफ के साथ शेयर जरूर करें